अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करने के लिए भारत सरकार ने बहुत पहले से ही ई shramikcard लॉन्च किया है। ई shramikcard आपके आधार कार्ड की तरह ही एक कार्ड है जिसमें आपको 12 डिजिट का यूएन नंबर दिया गया है, जिसमें आपके आधार कार्ड से सभी डिटेल्स मैच करती है। यहाँ तक कि आपका अकाउंट नंबर जो है वो ई shramikcard में अटैच होता है, जिससे सरकार की तरफ से कोई भी स्कीम्स या कोई भी आपको आर्थिक सहायता मिलने वाली हो तो वो डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में आए। ई shramikcard बनाने वालों की जो उम्र निर्धारित की गई है वो है 16 से 59 वर्ष के बीच। ई shramikcard बनाने का कोई भी चार्ज नहीं है, ये बिल्कुल फ्री है। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ई shramikcard कैसे आप अपने मोबाइल, कंप्यूटर या लैपटॉप की मदद से फ्री में बना सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर आप खुद से e-sharm card अपना बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इस पेज पे आना होगा, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपके पास क्या-क्या होना ज़रूरी है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड जो है आपके मोबाइल से लिंक होना चाहिए। अगर आपका मोबाइल से लिंक आधार कार्ड नहीं है तो आपको किसी csc डिजिटल ऑफिस पे जाके आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर करा लें, या तो वहाँ से भी आप बिना मोबाइल नंबर रजिस्टर के आप अपना shramcard बनवा सकते हैं। इसके साथ ही आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और आपकी एज जो है वो 16 से 60 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे खुद से रजिस्ट्रेशन करने के लिए, shramcard बनाने के लिए यहाँ पे आपको आधार नंबर वाला मोबाइल नंबर देना है, जो कि आपके आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। तो वही वाला मोबाइल नंबर देंगे। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा फिल करेंगे और ये दो ऑप्शन है जो यहाँ पे आपको नो और नो ही सिलेक्ट करना है। दोनों ऑप्शन नो सिलेक्ट करना है। इसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। वो ओटीपी आप यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद एक नया पॉपअप ओपन होगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आप अपना आधार नंबर देंगे। आधार नंबर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया है, फिंगरप्रिंट, एरिश और ओटीपी। तो आपको सिलेक्ट कर लेना है ओटीपी का ऑप्शन। और इसके बाद ये जो कैप्चा दिया है वो यहाँ पे आप फिल करेंगे और फिल करने के बाद यहाँ पे I agree पे कंसेंट देंगे और उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जो भी आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया है, जो आधार नंबर डालने के बाद, वो आप यहाँ पे इंटर करेंगे। इसके बाद वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके सामने आपके आधार कार्ड से सभी रिलेटेड डिटेल्स जैसे नेम, ये सभी चीज़ें आ जाएंगी। आने के बाद दोस्तों आप अपना सब कुछ मैच करा सकते हैं और मैच कराने के बाद यहाँ पे I agree वाले ऑप्शन पे कंसेंट देंगे और कंसेंट देने के बाद continue to enter other details पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपको साइड में दिख रहा है personal information, address, education qualification, occupation, bank detail, ये सभी ऑप्शन आपको फिल करना होगा। तो चलिए हम आगे का प्रोसेस।
प्रोसेस भी कंप्लीट कर लेते हैं। कंटिन्यू करेंगे, आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले एक मोबाइल नंबर देना है। इसके बाद यहाँ पे एक ईमेल आईडी देंगे। यहाँ पे आप अपना मैरिटल स्टेटस डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पे आप अपने फादर का नेम डाल देंगे और सोशल कैटेगरी में आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी आपका है वो डाल देंगे। इसके बाद यहाँ पे आप अपना ब्लड ग्रुप सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से डिफरेंट एबल्ड जो है तो यहाँ पे नो कर लेंगे, अगर आप हैं तो आप यस कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे नॉमिनी डिटेल ऐड करना है, तो ये कोई मैंडेटरी नहीं है, आप चाहें तो नॉमिनी डिटेल ऐड कर सकते हैं। अगर नॉमिनी डिटेल ऐड करेंगे तो आपको यहाँ पे ये सारी डिटेल देना होगा, जिसमें नॉमिनी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और आपके साथ उनका रिलेशन क्या है, ये चीज़ आपको यहाँ पे देनी होगी। इसके बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका रेसिडेंशियल डिटेल आ जाएगा, यानी कि आपको आपका एड्रेस फिल करना है। यहाँ पे आपको आपका करंट एड्रेस भरना है। अगर आप रूरल हैं तो रूरल, और अगर आप अर्बन हैं तो अर्बन एरिया का, यानी शहर में है या कस्बे में है तो आप अर्बन सेलेक्ट करेंगे। अगर गांव से हैं, ब्लॉक से हैं तो आप यहाँ पे रूरल सेलेक्ट करेंगे। हाउस नंबर देंगे, यहाँ पे लोकेलिटी देंगे। इसके बाद यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करेंगे, जिस भी स्टेट में है आप यहाँ पे, आप उत्तर प्रदेश से हैं तो उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लेंगे, अगर बिहार से हैं तो बिहार, और बाकी स्टेट का भी यहीं से आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे तहसील, जो कि आपकी तहसील है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे देंगे आप पिन कोड। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देना है कि आप अपने एड्रेस पे कितने साल से रह रहे हैं, तो जिस भी साल से आप रह रहे हैं वहाँ पे आप यह डाल सकते हैं। तो मोर देन 25 ईयर्स, यानी कि आप 25 सालों से रह रहे हैं या 5 साल से रह रहे हैं, 10 साल से, वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कंसेंट देंगे और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन देना होगा, यानी कि आपने कौन सी शिक्षा ली है वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप यहाँ से अपनी जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आपकी वो यहाँ से डाल सकते हैं, और अगर आपने नहीं पढ़ा हुआ है तो सबसे पहला वाला ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है सर्टिफिकेट अपलोड करने का, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है आप अपलोड ही करें, इसे छोड़ भी सकते हैं। और यहाँ पे दिया है कि आपकी मंथली इनकम क्या है, अगर आप मंथली इनकम है आपकी कुछ तो आप दे सकते हैं, अदरवाइज ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑक्यूपेशन का ऑप्शन है, यानी कि आपने क्या किया है, आपके पास किस तरह का एक्सपीरियंस है, आप काम क्या करते हैं। अगर आप कार ड्राइवर हैं, कारपेंटर हैं या कोई मैकेनिकल से डिप्लोमा किया है या किसी भी तरह का स्किल्स है आपके पास, तो आप यहाँ पे उसे लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर कार ड्राइवर लिखेंगे तो आपको देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है। अगर आपने और भी कोई स्किल्स की है और आपको नहीं पता है वो कैसे सर्च करना है, तो यहाँ पे जो क्लिक here का ऑप्शन दिया उस पर क्लिक करके आप यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया है, यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं। और इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, जाके आप वहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी आप लिखना चाहें लिख सकते हैं। इसके बाद आपका उस फील्ड में कितने साल का एक्सपीरियंस है वो आप यहाँ दे सकते हैं। इसके बाद आपने वो स्किल कहाँ से हासिल किया है, आपने जो भी एक्सपीरियंस लिया है वो किस संस्था से लिया है, तो ली तो अगर आपने कहीं से लिया है तो ठीक है, अदरवाइज यहाँ पे अदर डाल सकते हैं और यहाँ से डाल सकते हैं कि रिसीव फ्रॉम टेक्निकल ट्रेनिंग, यानी कोई इंस्टीट्यूट है तो टेक्निकल ट्रेनिंग को डाल सकते हैं, अदरवाइज कोई मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद दोस्तों ये लास्ट ऑप्शन है जिसमें आप अपने बैंक का डिटेल देंगे, यानी कि जो भी सरकार की तरफ से जो सहायता आपको मिलने वाली है, जो भी आर्थिक सहायता, जितने भी आपको पैसे मिलेंगे वो आपके डायरेक्ट बैंक अकाउंट में आएंगे। तो इसके लिए आपको अपने बैंक की डिटेल देना होगा। यहाँ पे आप लिखेंगे बैंक अकाउंट का नंबर, इसके बाद यहाँ पे कंफर्म करेंगे, आप अपने अकाउंट होल्डर का नाम देंगे, आईएफएससी कोड फिल करेंगे और बैंक का नाम देंगे। यहाँ पे बैंक अपने आप भी सर्च हो जाएगा। आईएफएससी कोड देने के बाद आपका बैंक अपने आप ऑटोमेटिक सर्च हो जाएगा। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके पास एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आ जाएगा, जिसे आप चाहें तो प्रिंट करके रख सकते हैं, अदरवाइज आपके पास प्रिंटर नहीं है तो आप इसे सेव करके रख सकते हैं। यहाँ पे आपकी सभी डिटेल्स सामने आ जाएगी जो कि आपके आधार कार्ड से रिलेटेड है और आपने जो भी अपने यहाँ पे बनाया हुआ है ई shramikcard में जो भी डिटेल्स दी हुई है वो सभी कुछ यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो shramikcard है हमारा वो हमारा बन के रेडी हो चुका है और यहीं से आप चाहें तो इसे डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद कहीं भी जाकर आप प्रिंट करा सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर है तो आप घर बैठे भी इसे प्रिंट कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों पाँच मिनट के अंदर आप अपने आप से, अपने मोबाइल से या लैपटॉप कंप्यूटर की मदद से घर बैठे ही फ्री में अपना ई shramikcard बना सकते हैं, जिसका लाभ आप सरकारी सेवा से ले सकते हैं। तो I hope कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को सिर्फ एक लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें।